Welcome to ssc preparation. आप भी शिक्षा विभाग में multi task worker की वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप पाँचवीं पास हैं तभी भी आप शिक्षा विभाग में सरकारी स्कूलों में multi task worker की इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो ऑफिशियल notification है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप इसकी notification भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशंस के लिए। आप लोगों को जानकर ये बेहद खुशी होगी कि गवर्नमेंट स्कूल्स में part time multi task worker की जो भर्ती है वो शुरू हो गई है और आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी official notification part time multi task worker भर्ती की। तो आप भी अपने नियर बाई स्कूल में part time multi task worker की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कैसे आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सारी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो देखिए, ये आपका जो लेटर है ये 29 मार्च को इशू हुआ है और इस मार्च में ये मेंशन किया गया है कि जो पाठशालाएं हैं वहाँ पर part time multi task worker की नियुक्तियाँ की जाएंगी और जो पॉलिसी है यहाँ पर ये पॉलिसी को कैसे फाइनलाइज किया गया है इस बारे में भी बात की गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये बताया गया है कि रूल 18 के अनुसार अब भर्ती नहीं होगी और स्कूलों में रूल 7 के अनुसार भर्ती होगी। मीनिंग स्कूलों में जो आपकी एसडीएम की अध्यक्षता वाली कमेटी है उसके द्वारा part time multi task worker की नियुक्ति की जाएगी। अब हमें किसी की भी सिफारिश की आवश्यकता इस भर्ती में नहीं है। तो आप लोग अगर पाँचवीं पास हैं तब भी आप इस part time multi task worker की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ये जो ऑफिशियल notification है ये आप हमारे चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। पहले जो इसके लिए टेस्ट रखा गया था मेरिट बेसिस के ऊपर आपकी सिलेक्शन होगी, कोई रिटन टेस्ट आपसे नहीं लिया जाना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि इस notification में टोटल 38 मार्क्स मेंशन किए गए हैं। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने हैं वो यहीं पर मेंशन किए गए हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखें क्योंकि एक भी डॉक्यूमेंट अगर आप मिस कर देते हैं तो आपकी सिलेक्शन में डिफ़िकल्टी आ सकती है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है कि डिस्टेंस, डिस्टेंस के अलग-अलग मार्क्स हैं। जिस ग्राम पंचायत में स्कूल है, जिस वार्ड में स्कूल है, अगर आप भी उसी वार्ड को बिलोंग करते हैं तो आपको अधिकतम 8 अंक मिलेंगे। अगर आप जिस जहां पंचायत में स्कूल की वैकेंसी है आप भी उसी पंचायत से बिलोंग करते हैं लेकिन उस वार्ड को बिलोंग नहीं करते हैं जहां पर की वैकेंसी है तो आपको 6 नंबर। और आप किसी और पंचायत से बिलोंग करते हैं लेकिन स्कूल किसी और पंचायत में है तो आपको 2 नंबर मिलेंगे। यहाँ पर एक बात कि क्या इसके लिए दूरी प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा, तो बिल्कुल आपको दूरी प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा। और यहाँ पर लिखा गया है कि जो ये दूरी प्रमाण पत्र है ये आप ग्राम पंचायत के जो सेक्रेटरी हैं उनसे दूरी प्रमाण पत्र जो है वो आप ले सकते हैं। तो दूरी प्रमाण पत्र आप लोगों को बनाना पड़ेगा, बनाएं आप लोग दूरी प्रमाण पत्र। अगर आप पाँचवीं पास हैं तो आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे, अगर आप आठवीं पास हैं तो आपको आठ मार्क्स मिलेंगे। मीनिंग पाँचवीं पास लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, आठवीं पास लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप हाईली क्वालिफाइड हैं तो उसके कोई भी मार्क्स नहीं है आप लोगों के लिए। पाँचवीं के लिए पाँच और आठवीं के लिए आठ मार्क्स। अगर किसी के पास फिफ्थ की मार्कशीट नहीं है, वो सीबीएसई बोर्ड से है, तो आप जिस स्कूल से आपने फिफ्थ या 8th पास की है तो वहाँ के प्रिंसिपल से आप लिखवा सकते हैं कि आपने उस स्कूल से पाँचवीं आठवीं पास की है, स्कूल रिकॉर्ड में आपका डाटा होगा। आगे अगर आप देखें तो विडो ऑर्फन के लिए जो है वो आठ मार्क्स दिए गए हैं। और जो पर्सन कोई एक्सट्रीम कंडीशन में रह रहा है, किसी की परिवार की स्थिति बहुत दयनीय है, तो उसके लिए पाँच मार्क्स रखे गए हैं। जो पत्नी जो है अपने पति से अलग रह रही है या उसका अपने पति से तलाक हो चुका है, इसके लिए तीन मार्क्स रखे गए हैं। तो इस तरह से आप लोगों को अलग-अलग जो है वो मार्क्स अलॉट किए गए हैं। अगर किसी ने स्कूल के लिए भूमि दान दी है तो उसको आठ मार्क्स रखे गए हैं। तो आपको ये सारे सर्टिफिकेट्स बनाने पड़ेंगे। अगर आपने भूमि दान की है तो आपको अपने गांव के पटवारी तहसीलदार से लिखवाना पड़ेगा कि जो स्कूल है उसके लिए आपने भूमि दान की है, वो आपके ज़मीन के नंबर में आता है। इस तरह S C S T O B C के लिए तीन मार्क्स रखे गए हैं। जहाँ परिवार में कोई भी जॉब नहीं कर रहा, अनएम्प्लॉयड फैमिलीज़ हैं, वहाँ पर भी तीन मार्क्स जो है रखे गए हैं। तो टोटल अठतीस मार्क्स का ये टेस्ट होने वाला है। एसडीएम की अध्यक्षता वाली कमेटी आप लोगों का चयन करेगी। आप इस notification को चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, यहाँ पर आपका इनकम सर्टिफिकेट है, आपका S C S T O B C जाति प्रमाण पत्र है, अनएम्प्लॉयड सर्टिफिकेट है, आपका हैंडीकैपनेस का सर्टिफिकेट है, आपका जो है विडो या फिर ऑर्फन का सर्टिफिकेट है, फिफ्थ और एट्थ के डॉक्यूमेंट्स है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप बनवा लें क्योंकि डॉक्यूमेंट के बेसिस के ऊपर ही आपका सिलेक्शन होने वाला है। अगर आपके माइंड में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। Please like, share and subscribe to SSC preparation for more job updates. Thanks for watching.